दोस्तों आलू मटर के तो अलग-अलग तरीके आपने देखे ही हैं लेकिन ऐसा तरीका जिसमें 10 से 15 मिनिट में ही आलू मटर बन के तयार हो मतलब मेहनत बिलकुल ना के बराबर हो सारी चीज़े एक साथ डाल देंगे कोकर में सीटी लगाएंगे और आलू मटर बन के तयार इतना टेस्टी रिजल्ट आता है दोस्तों ऐसे की सज बोल रहा हूं आप रोज बनाकर ऐसे ही खाओगे क्योंकि आपका दिल खुश हो जाएगा यह मेथट देखकर सज बोल रहा हूं दोस्तों तो फटाफट से बताता हूं कि मैंने यह कैसे बनाया है तो फिर देर के सबात की चलो फिर शूरू करते हैं दोस्तों आलू मटर बनाने के लिए मैंने आपर चार प्याज का इस्तमाल किया है यह थोड़े छोटे प्याज हैं तो इसलिए मैंने चार लिए हैं वैसे इंटी मीडियम साइज भी काफी होंगे आप प्यास के रूट्स निकाल देना और एकदम रफली चॉप करना कोई फाइन चॉपिंग करने की जुरूत निया थोड़ा मोटा मोटा रखेंगे तभी सही से यह रेसिपी काम करती है इसके साथ मैंने चार टमाटर लिए हैं यह हाइबरेड वाले टमाटर है ध्यान रहे अगर आप देसी वाले टमाटर यूज़ कर रहे हो तो दो ही यूज़ करना क्यों थोड़े खटे हो जाएंगे और अगर आप हाइबरेड यूज़ कर रहे हो मेरी तरह तो आप चार होंगे एकदम सही ग्रेवी बन जाएगी इन से और क्या उनको काटना है फाइन चॉप करना है नहीं नहीं दोस्तों बस इनको आधा कट कर देना और टूट निकाल देना असान है ने माँशन है अध्रक को आपको गषिसना पड़ेगा क्योंकि अध्रक में क्या होता है कि यह घल्ती नहीं है और रही बात आलूों की तो आलों को मैंने बहुत छोटा नहीं किया है एक छोटा अलू है तो उसको आधा कट कर लिया है medium size का अलू है तो उसके 3 part कर लिया है और अगर बहुत बड़ा size का अलू है तो आप इसको 5-6 पार्ट में कर लेना लेकिन बहुत छोटा मत करना, यह बहुत important point है recipe का अगर बहुत छोटा रखेंगे तो आलू जादा जल्दी पक जाएगा और रेश्पी सही से बन नहीं पाएगी आखरी चीज जो आपको चाहिए वो है लेसुन और लेसुन आपको काटनी है बिलकुल भी नहीं दोस्तों बिलकुल पूरी पूरी ऐसे ही इस्तमाल करेंगे बस यही थी तियारी अब मैं आपको दिखाता है इसको बनाना कैसे है आप बस कुकर में सरसो का तेल डालना मैंने आधा कब सरसो का तेल लिया है तो घबरानी की कोई बात नहीं है दोस्तों मैं आपको आगे बताऊंगा कि उसको टाकल कैसे करना है लेकिन मैंने सरसो का तेल इस्तेमाल किया है तो उसको अच्छे से पहले गरम किया है और फिर इस गरम गरम तेल में आप सुखी लाल मिर्चे डालना स्पाइसी बनाने के लिए थोड़ा सा जीरा डालना इसी मेथट से आप डालना पहरे लेसुन डालना फिर प्यास डालना फिर आप आलू डाल देना सारे आलू इसी टाइम पर डालने हैं दोस्तों कमाटर भी इसी टाइम पर डाल देना किसी भी अधरक भी इसी टाइम पर डाल देना बिलकुल और दो कप मैंने मटर ली हैं एकदम फ्रेश मटर, सीजन वाले, मीठे मीठे वाले अभी खतम नहीं हुआ है दोस्तों हल्दी, कश्मीरी, लाल मेट्ज, धनिया पाउडर और नमक ये सारी चीज़े दोस्तों इसी टाइम पर डालनी है जान रहे, ये सब चीज़े डालते वक्त मैंने गास को बंद करके रखा हुआ था तेल गरम-गरम था तो रहल किसी कुकिंग नीचे अल्रेडी हो ही चुकी है आप इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिला देना ताकि मसाले अच्छे से मिल जाए पर अब सबसे important चीज़ आती है जो अब question आपके दिमाग में आ रहोगा कि ये cooking हो पाईगी, पानी डालना है या नहीं डालना, आगी करना कैसे है तो दोस्तो अब मैं आपको इसका answer देता हूँ ये सारी चीज़े मिलाने के बाद आपने ढखकन लगा कर CT लगानी है ये procedure है अब आती है सबसे important part अगर आपको तेल जादा लग रहा था तो कैसे cooking करनी है अगर आपने तेल कम डाला और पानी बिल्कुल भी नहीं डाला तो दोस्तो ध्यान देना कि जलने के chances बहुत जादा होंगे तो pressure हो करकर ढखकन लगाने से पहले दोस्तों आप यहाँ पर थोड़ा सा पानी डाल देना पानी एक insurance होगा कि जो हमारा पूरा mixture है यह जले बिल्कुल भी ना जैसे कि तेल एक insurance है कि यह पूरा mixture है यह जले बिल्कुल भी ना मैंने जादा तेल इसलिए use किया है ताकि यसमें roasting भी अच्चे से हो भुनाई भी अच्चे से हो फलेवर भी निकल कराए तो ध्यान रहे अगर आप पानी जादा यूज़ करने वाले हो तो हलका सा उबला उबला सा फ्लेवर आएगा तो मेरा तो यही कहना है कि मेरी रेस्पी एकदम ढंक से फॉलो करना अच्छा रिजल्ट आएगा तो चलो अब मैं आपको बताता हूँ कुकिंग कैसे करनी है आप गास को मीडियम हाई फ्लेम पर रखना और तीन सीटी आने देना धड़ी से देखकर दोस्तों आपको मुश्किल से दस मिनिट लएंगे और दस मिनिट में तीन सीटी भी आ जाएंगी तीन सीटी के बाद जब आप गास बंद करोगे तो प्रेशर उकर ठंडा भी हो जाएगा ये सारी चीज़े दस मिनिट में बहुत अराम से हो जाती है जब आप कुकर खोलोगे तो आप खुदी देखना सारी चीज़े पक चुके होंगी दोस्तों A to Z हर एक चीज सिर्फ 80% त पके हैं थोड़ी सी कसर रहती है आलू में तो अब आपने क्या करना है तो अब आपने ग्यास को आउन करना है और इसमें इतना सारा जो पानी आ गया है ना जो प्यास से कमाटर से जो पानी निकला है यह आपको उड़ाना है ताकि जो भुनाई रहती है वो बिल्कुल कम्प्लीट हो जाए और फ्लेवर एकदम निखर कर आए और इस प्रोसेस को जल्दी करने के लिए आप यहाँ पर एक टेबल स्पून तक तरह मसाला डाल देना और थोड़ी सी हरी मिर्चे डाल देना एक फ्रेशनेस भी आएगी खुश्बू भी आएगी दीरे-दीरे करके पानी जब उढ़ने लग जाएगा और तेल उपर सा आने लग जाएगा पांच से छे मिनिट लगेंगे दोस्तों आपको इसमें जब ये स्टेज आ जाए तो फिर आप एक चम्मज तक धही डालना सिरफ एक चम्मज तक खटी नहीं होने चीए दही बस बैलेंस के लिए मैंने धही डाली है और एंड में कसूरी मेथी डाल देना इस सारी चीजे दोस्तों आप अच्छे से मिलाना दो मिनिट तक अच्छे से पकाना तक कि धही का कच्चापन भी दूर हो जाए और सारे मसाले अच्छे से मिलता है और बस आलू मटर बनके पूरे तयार है अब ही बहुत ड्राइ ड्राइ होंगे तो आप क्या करना कि आप गरम गरम पानी एक से दो कप के आसपास जितना आप तरी बनाना चाहते हो उस हिसाब से बिल्कुल अच्छे से मिलाना एक उबाला आना देना और ढख कर गास बंद करके पांच मिनिट तक छोड़ देना अपने आप ही सारा फ्लेवर रज जाएगा और हर एक चीज एकदम परफेक्ली बन कर आएगी दोस्तों यह देखो दोस्तों आप एकदम परफेक्ली बने हुए आलू मटर है और अगर मैं आपको आलू दिखाऊ ना तो एकदम क्रीमी एकदम सॉफ्ट आलू बनते हैं और मठर तो एकदम 100% पके हुए है तो इससे रसान आलू मटर की भी देखने है जो कि 15-20 मिनिट में ही बन जाए तो आप ये वीडियो देखना आपके बहुत काम आएगी